हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं social और preventive pharmacy के फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यूनिट फर्स्ट यूनिट फर्स्ट के अंदर मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में डिस्कस किया था इसके कंटेंट को, जो कि फर्स्ट कॉन्सेप्ट दे रखा है। फर्स्ट टॉपिक है कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ। हेल्थ क्या होती है, इस गुड हेल्थ के फीचर्स क्या है और डिजीज डिजीज क्या होती है, इसे जानना है। और सेकेंड जो टॉपिक है social and health education. Health education, समाज में जो हेल्थ एजुकेशन चलाई गई है गवर्नमेंट के थ्रू, उसके बारे में, उसके फीचर्स के बारे में, सोशियोलॉजी एंड हेल्थ, नेक्स्ट है हाइजीन एंड हेल्थ। ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा इनमें से कुछ टॉपिक को। तो आप हमारे चैनल पे बने रहे। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको इसको इजी वे में और कम समय में सम एक्सप्लेन करने का आपके सामने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और अपने फार्मेसी से रिलेटेड, एट सेम से रिलेटेड फ्रेंड को भी ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी ये सब्जेक्ट ईजी लगे। तो चलिए देखते हैं concept of health and disease, जो कि फर्स्ट टॉपिक है। इसके अंदर हमें पढ़ना है definition, concept, evolution of public health, यानी हेल्थ की डेफिनेशन क्या होती है, कॉन्सेप्ट क्या है हेल्थ की, और evolution of public health, public health को इवोल्यूट करने के लिए, उसे अच्छी तरीके से मतलब विकसित करने के लिए क्या-क्या प्रोसेस है, क्या-क्या स्टेप है उसके बारे में, understanding the concept and prevention and control of disease, हमें डिजीज़ के डिजीज़ को समझना है, इसके कॉन्सेप्ट को समझना है और इसे कैसे प्रिवेंट किया जाए, कैसे रोका जाए और कैसे कंट्रोल किया जाए, इन चीज़ों को हमें देखना है। Social cause of disease and social problem to sick, सामाजिक क्या-क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से समाज की जो एक्टिविटी है वो डिजीज कॉज करती है और कौन-कौन सी प्रॉब्लम होती है सिक होने की, ये सारी चीज़ें। तो देखते हैं हेल्थ। फ्रेंड्स, हेल्थ एक ऐसा स्टेट है बीइंग फ्री फ्रॉम इलनेस और इंजरी। जब कोई पर्सन इलनेस यानी बीमारी और इंजरी से फ्री होता है तो उसे हेल्थ कहते हैं। अगर डब्ल्यू एच ओ ने इसे डिफाइन किया गया है हेल्थ को, स्टेट ऑफ कम्प्लीटली फिजिकल, एक ऐसा स्टेट जिसमें कोई इंडिविजुअल, जिसमें कोई पर्सन क्या होता है कम्प्लीटली फिजिकल, यानी फिजिकली कोई हैंडीकैप नहीं होती, उसके मतलब शरीर के मूवमेंट में कोई मतलब गड़बड़ी नहीं होती, स्केलेटन में, मसल्स में, बोन में, मेंटली वो फिट होना चाहिए। social वेलबींग, समाज में लोग क्या होना चाहिए, एक अच्छा पर्सन होना चाहिए, not merely and absence of disease and infirmity. तो इसके अकॉर्डिंग जो इन कम्प्लीटली फिजिकल फिट होता है, मेंटल होता है, तो इन सारी चीज़ों को डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है, वो पर्सन हेल्दी है।
The World Health Organization define a state of complete, यही हो गई डेफिनेशन हेल्थ की। Features of good health, good health के फीचर करें, एक स्वस्थ आदमी की क्या क्या खासियत होती है। तो गुड मेंटल कंडीशन, सबसे पहले तो उसका मानसिक जो कंडीशन होता है वो एक अच्छा होता है, बेहतर मानसिकता वाले आदमी होते हैं healthy person. Ability to work efficiently, वो अपने काम को इफिशियंटली कर लेते हैं बिना किसी खेद के। फ्री फ्रॉम डिजीज कंडीशन, वो किसी भी तरह के डिजीज का जो कंडीशन होता है उससे फ्री होता है, मतलब वो फिट होता है। एबल टू टेक डिसीजन, वो कोई सा भी डिसीजन लेने में एबल होता है, मतलब सक्षम होता है। तो ये सारे गुड हेल्थ के फीचर्स हो गए। डिजीज, उसके बाद हम जानते हैं डिजीज, बीमारी होती क्या है। डिजीज एक ऐसा कंडीशन है या फिर एक ऐसा स्टेट है जिसमें when there is a malfunction of body और माइंड, हमारे बॉडी और ये दिमाग का जो बेसिक फंक्शन होता है, बेसिक वर्क करने का जो टेंडेंसी होती है, when the cause of disease living organism, वो सारी क्या होती है, वेल नहीं होती, अच्छी नहीं होती, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं disease. It is called infection disease and symptom associate with disease state में भी फिजिकल, मेंटल और social. कोई इंसान को डिजीज किस टाइप से हो सकता है, फिजिकली भी हो सकता है, वो मेंटली भी बीमार हो सकता है या फिर सामाजिक तरीके से भी। social कॉज ऑफ डिजीज, सामाजिक कॉज क्या क्या हो सकती है डिजीज की, तो पहला होती है अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब आदमी को कोई काम धाम ना होना, इसके वजह से क्या होगा, इंसान मेंटली फिट नहीं होगा। जब कोई अनएम्प्लॉयमेंट है तो उसके पास अपने मतलब मेंटेन करने के लिए, अपने हाइजीन को मेंटेन करने के लिए, प्रॉपर डाइट के लिए प्रॉपर पैसा नहीं होगा, तो वो क्या होगा, धीरे धीरे फिजिकली भी बीमार होते जाएगा, मेंटली से फिजिकली। नेक्स्ट है social एंड कल्चरल चेंज, हमारे समाज में जो चेंज आ रही है, जैसे कल्चरल चेंज है, तो इन सभी की वजह से भी डिजीज होती है। अब नेक्स्ट टॉपिक है essential requirement for maintenance of good health. एक अच्छे स्वास्थ्य को मेंटेन करने के लिए इसेंशियल रिक्वायरमेंट क्या क्या है, तो देखिए तो इसेंशियल रिक्वायरमेंट कुछ है, जैसे कि हेल्दी एंड बैलेंस डाइट। पहले तो हमें डाइट लेना होता है हेल्दी और बैलेंस्ड। एडिक्वेट वाटर कंजप्शन, हमें जितना बॉडी को चाहिए होता है उतना हमें वाटर देना होता है। Good source of energy, energy का अच्छा सोर्स होना चाहिए, गलत सोर्स से एनर्जी ना ले, जैसे कि बहुत सारे लोग स्टेरॉयड लेते हैं एनर्जी के लिए, तो वो सारी चीज़ें गलत होती हैं। गुड एंड हेल्दी हैबिट्स, अच्छे और हैबिट्स होने चाहिए। Exercise and rates of fitness, ज़रूरी नहीं है कि हमें गुड हेल्थ को मेंटेन करने के लिए ज़्यादा हम जिम जा रहे हैं, प्रोटीन ले रहे हैं, तो उससे भी हमारी तबीयत क्या होती है, हेल्थ बिगड़ जाती है। तो हमें एक्सरसाइज भी एक लिमिटेशन तक ही करना होता है और प्रॉपर रेस्ट लेना ज़रूरी होता है। बाथिंग एंड मेंटेन हाइजीन, हमें क्या होता है समय समय पे बाथिंग और अपने हाइजीन को भी मेंटेन रखना होता है। तो ये सारे इसेंशियल रिक्वायरमेंट्स हो गए एक गुड हेल्थ के।
नेक्स्ट बात करें तो फैक्टर अफेक्टिंग हेल्थ, हमारे हेल्थ को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करती है। तो कुछ वेरियस फैक्टर्स है जो कि हेल्थ को अफेक्ट करती है, जैसे हेरिडिटी। सबसे पहली बात हो गई हेरिडिटी यानी वंशानुगत। कोई इंसान क्या होती है, वंशानुगत ही हैंडीकैप होते हैं, तो वो ना तो उसका मेन रीज़न ये हो गई कि जैसे कि सोसाइटी की वजह से तो वो हैंडीकैप हुआ नहीं, तो ये हेरिडिटी की वजह से भी इंसान क्या होता है, बीमार हो जाता है। इन्वायरमेंटल फैक्टर्स बहुत सारे होते हैं हमारे, जैसे सराउंडिंग के फैक्टर्स, वातावरण, एटमॉस्फेयर हो गई, hazard substance present in water, oil, ये सारी चीज़ें होती है। सॉइल में क्या होती है, हजार्ड सब्सटेंस प्रेजेंट होना, जैसे कि आजकल आती है वाटर में फ्लोराइड की मात्रा कहीं ज़्यादा होती है, कहीं आयरन ज़्यादा होती है, तो वो एक्सेस होने की वजह से भी हमारा हेल्थ ख़राब होता है। सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर, ये भी हमारे हेल्थ को का मेंटेन करने में काफ़ी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है, जिसकी वजह से हमारा हेल्थ अफेक्टेड होता है। पर्सनल फैक्टर भी होती है जो कि हेल्थ को अफेक्ट करती है, जैसे डाइट, स्लीप, कोई इंसान भरपेट खा लेता है, मतलब हद से ज़्यादा खा लेता है तो उसमें भी हेल्थ बिगड़ेगी, सोता रहता है तो वो भी एक डिजीज़ का ही कंडीशन होगा, वेल हेल्थ पर्सन नहीं कहलाएगा। एक्सेस एक्सरसाइज करना, ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती है, ये फैक्टर हो गई। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है, इवोल्यूशन ऑफ पब्लिक हेल्थ। हम पब्लिक हेल्थ को इवोल्यूट कैसे करें, उसे उत्तम कैसे बनाएं, तो इवोल्यूशन प्रोग्राम चलाई जाती है गवर्नमेंट के थ्रू। तो इवोल्यूशन क्या है, एक प्रोग्राम है, is a systemic way to improve the public health. मतलब एक सिस्टमिक तरीके से, एक cyclic way, step by step कैसे पब्लिक के हेल्थ को इम्प्रूव करें, वो इवोल्यूशन प्रोग्राम कहलाती है। Evolution in public health guide public health profession in their use of programs evolution. ठीक, इवोल्यूशन एक प्रोग्राम है जो कि प्रॉपर मेथड है improve public health. Public health जब बढ़ेगा तो फैमिली हेल्थ बढ़ेगी, फैमिली हेल्थ बढ़ेगी तो सोसाइटी की हेल्थ बढ़ेगी, सोसाइटी की बढ़ेगी तो कम्युनिटी की बढ़ेगी। इसी तरह क्या होगा, एक वो नेशन गुड हेल्दी नेशन कहलाएगा। इवोल्यूशन प्रोग्राम एक ऐसा वे है, एक ऐसा रास्ता है फॉर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक ना, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए to measure the outputs. Evolution के थ्रू ही हम आउटपुट्स मेजर करते हैं। जैसे आपने बहुत सारे एनजीओ को देखा होगा या फिर बहुत सारे ट्रस्ट को, वो क्या करती है, समय समय पे एक प्रोग्राम को रन करती है, प्रोग्राम को चलाती है। इसमें वो गांव में घूम के या फिर सोसाइटी में घूम के family by family door to door जाके डेटा कलेक्ट करती है कि उस फैमिली में कितने हेल्दी पर्सन है, कोई हैंडीकैप तो नहीं है, कोई फिजिकल हैजार्ड से जूझ तो नहीं रहा है। तो ये सारे डेटा को इकट्ठा करके वो गवर्नमेंट को देती है। तो ये एक प्रोग्राम है, एक रास्ता है, स्टेप बाय स्टेप साइक्लिक तौर पे बनती है। तो इन सारी चीज़ों को इवोल्यूशन ऑफ पब्लिक हेल्थ में लेते हैं। वेल इम्प्लीमेंटेड इवोल्यूशन, अब इवोल्यूशन के तो ये हमने देख लिया कि कुछ पॉइंट ऐसे हैं कि जो कि इवोल्यूशन को है क्या समझा। अब इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, इसको मतलब कम्प्लीटली रन करने के लिए कुछ have capability to inform organisation about the success of intervention programme और स्कीम। ये क्या करती है, एक प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन होती है जो कि स्टेट गवर्नमेंट चलाती है, डिस्ट्रिक्ट वाइज चलाती है या फिर ब्लॉक वाइज चलाती है, और सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट पे कमांड करता है। तो वो सारी चीज़ों को इकट्ठा करता है और डेटा को पर उसे एनालाइज करता है और उसके अकॉर्डिंग अलग-अलग प्रोग्राम, अलग-अलग स्कीम लॉन्च करती है। जैसे गवर्नमेंट के थ्रू होता है कैंप लगना, वैक्सीनेशन का भी आप देख रहे होंगे कोविड में गांव टू गांव, डोर टू डोर जाकर वैक्सीन दी जा रही है। प्रोसीजर टू ओवरव्यू और प्रोग्राम सक्सेस, और ये प्रोग्राम जो रन की गई है उस कितना सक्सेस हुआ है, क्या उसका आउटपुट है, तो वो सारी चीज़ें इसमें आती है एवोल्यूशन ऑफ पब्लिक हेल्थ में और उसे रीड किया जाता है। टाइप ऑफ एवोल्यूशन, अब कितने टाइप की एवोल्यूशन होती है, हमने जाना कि एवोल्यूशन क्या है, इस पर कौन कमांड करता है, कैसे रन करती है। अब इसके टाइप भी होती है, जैसे पॉसिबिलिटी ऑफ इवोल्यूशन होती है, प्रोबेबिलिटी इवोल्यूशन होती है और एडिक्वेसी इवोल्यूशन होती है। तो ये तीनों एवोल्यूशन के टाइप हो गए। बात करें रीजन बिहाइंड डेवलपिंग फ्रेमवर्क, अब इवोल्यूशन जो चला उसका फ्रेमवर्क क्या है, मतलब उसका एक स्ट्रक्चर क्या है, किस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हर रूरल या फिर अर्बन एरिया में जो एवोल्यूशन चलाई जाती है वो वेरी करती है वहाँ के सोसाइटी के बिहेवियर के ऊपर, वहाँ के कल्चर प्रोग्राम के ऊपर, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स के ऊपर क्या होती है, एवोल्यूशन का हर जगह अलग-अलग होता है। तो वो उसे हम फ्रेमवर्क कहते हैं कि क्या किस जगह पे हमें किस तरह का स्ट्रक्चर लेके जाना है। जैसे कोई बाढ़ पीड़ित इलाका है तो वहाँ पे इवोल्यूशन के कुछ स्ट्रक्चर चेंज होंगे, क्योंकि वहाँ पे जो सोसाइटी होगी, जो हेल्थ होगी, वो काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड होंगे बाढ़ से। कोई ऐसा एरिया होगा जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड होगा तो उसके अकॉर्डिंग भी फ्रेमवर्क अलग बनेगा। सिटी के अकॉर्डिंग फ्रेमवर्क अलग बनती है, विलेज के अकॉर्डिंग फ्रेमवर्क अलग बनती है। तो वही एक स्ट्रक्चर है इफेक्टिव प्रोग्राम इवोल्यूशन। ये फ्रेमवर्क क्या है, इवोल्यूशन का एक इफेक्टिव प्रोग्राम है। Defining step in programme evolution, framework क्या करती है, स्टेप बाय स्टेप को डिफाइन करती है इवोल्यूशन के प्रोग्राम को हर एरिया के अकॉर्डिंग, हर सोसाइटी के अकॉर्डिंग, ठीक ना। Summarising the essential element of programme evolution, evolution के जो जितने भी प्रोग्राम होते हैं उसको ये फ्रेमवर्क में क्या किया जाता है, इसेंशियल जो एलिमेंट है उसको ये समराइज करती है। Developing a monitoring and systemic evolution protocol for many intervention, ये सबसे पहले तो क्या करेगी, प्रोग्राम को जो बना है इफेक्टिव प्रोग्राम बनाएगी, इस फ्रेमवर्क के अंदर इफेक्टिव प्रोग्राम बनती है। उसके बाद उस प्रोग्राम को जो उसके कर्मचारी होते हैं, उस रन करने वाले हेल्पर होते हैं, पर्सन होते हैं, उसे स्टेप बाय स्टेप उसे डिफाइन करके समझाया जाता है। उसके बाद उन्हें समराइज किया जाता है इसेंशियल एलिमेंट के बारे में कि हाँ भैया तुम जान लो ये सारे इसेंशियल एलिमेंट है, आपको इस तरीके से इस वे में इसे इम्प्लीमेंट करना है, ठीक ना। उसके बाद जो रन किया गया, जो मुहिम चलाया गया, उसको हम डेवलप कितना हद तक डेवलप किया उसे हम मॉनिटर करते हैं और सिस्टमिक इवोल्यूट ऑफ प्रोटोकॉल, उसके लिए कुछ प्रोटोकॉल भी बनाते हैं। तो ये सारी रहे टॉपिक्स फ्रेमवर्क की, आप समझ रहे होंगे। उसके बाद है prevention and control of disease. हम किसी भी, हमने हेल्थ को डिफाइन किया, गुड हेल्थ के फीचर्स देखे, डिजीज़ को डिफाइन किया, डिजीज़ के प्रिवेंशन करने के लिए क्या-क्या तरीका है, उसके बाद जो इवोल्यूशन है, हेल्थ का इवोल्यूशन क्या करना चाहिए, उसके फ्रेमवर्क को देखा। अब इसके बाद जो टॉपिक आती है prevention and control of disease, हम किसी डिजीज़ को कैसे प्रिवेंट करें, ठीक ना। पहले तो हमें डिजीज़ को आने से ही रोकना है, गेट पे ही रोक देना है कि हाँ भाई तुम चले जाओ, काम नहीं है तुम्हारा। अगर आ गई हो चुपके से अंदर, जैसे कोविड क्या हुआ, आ गया अंदर, तो उसे हमें कंट्रोल क्या करना है, ठीक ना। सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सारे प्रिवेंशन के वे चला रही है, जैसे इंटरनेशनल फ्लाइट वगैरह कैंसिल करने का, तो ये एग्जाम्पल के थ्रू आप इसे समझ सकते हो। उसके बाद उसके बावजूद भी क्या हुआ, कोविड हमारे नेशन में, हमारे देश में आ गई, तो भाई देश के अंदर भी तो हमें उसे कंट्रोल करना है। तो उसे कंट्रोल करने के लिए क्या-क्या वे है, क्या-क्या तरीका है, वो चीज़ें हमें इसके अंदर देखना होता है। जैसे बात करें प्रिवेंशन की, भाई प्रिवेंशन होती क्या है, तो प्रिवेंशन है it means planning for disease prevention, मतलब किसी भी डिजीज़ को रोकने के लिए, जैसे कोविड को रोकने के लिए बहुत सारे प्लान किए गए, इंटरनेशनल फ्लाइट कैंसिल की गई, उसके बावजूद भी जो अब्रॉड में रह रहे हैं, जो आउट ऑफ नेशन जो पर्सन रह रहे हैं, उनके लिए होम क्वारंटाइन, क्वारंटाइन चौदह दिनों की स्टरलाइजेशन प्रोसेस लगाई गई, एक्सेस सैनिटेशन प्रोसेस स्टार्ट की गई, making effort to prevent health problem and spread disease, मतलब हेल्थ प्रॉब्लम को रोको, ठीक ना, और डिजीज के स्प्रेड होने से रोकने के लिए ये सारे गाइडलाइन जो कोविड में बनाए गए हैं, उन सारी चीज़ों को हम क्या कहेंगे, प्रिवेंशन। प्रिवेंशन के बाद एक टॉपिक और आती है इंटरवेंशन। इंटरवेंशन क्या है? इंटरवेंशन मतलब होता है कंट्रोलिंग अ डिजीज। भाई प्रिवेंट करने के बाद जो डिजीज नहीं रुकी, आ गई, ठीक ना, कोई पर्सन अफेक्ट हो गया डिजीज से, तो उसको कंट्रोल कैसे करना है, इसको स्प्रेड होने से रोकना कैसे ड्यूरिंग इट्स डेवलपमेंट स्टेज, ठीक, and taking action during the incident. Incident के समय जो सारे एक्शन लेते हैं तो वो सारे आती है इंटरवेंशन में। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है disease prevention cover measure not only up prevent the incident. Disease को प्रिवेंट करना, प्रिवेंशन के अंदर जो भी आती है टॉपिक, वो ना तो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ प्रिवेंशन नहीं आती है द इंसिडेंट ऑफ डिजीज, बल्कि उसमें आती है रिस्क फैक्टर रिडक्शन। प्रिवेंशन में सिर्फ रोकना ही नहीं आता, प्रिवेंशन के अंदर आती है कि रोकने के लिए उसके जो रिस्क फैक्टर है, जो फैक्टर डिजीज कॉज कर सकते हैं, उसे भी कम करना है, ठीक ना।
जैसे स्टेलाइजेशन करना, सैनिटेशन करना। आप देख रहे होंगे कि न्यूज़ वगैरह में जब कोई पर्सन बाहर से आ रहा होता है तो उसे क्या करते हैं, सर से लेके पाँव तक स्प्रे करते हैं सैनिटाइजेशन का, तो वो सैनिटेशन करते हैं, तो उसे कहते हैं reduction. But also inhibit the program and decrease the outcome once accepted. जो कि जो भी एक्सेप्टेड आउटकम्स है, जो जिससे डिजीज कॉज हो सकता है, उसे भी हमें कम करना होता है। ये सारी आती है प्रिवेंशन एंड कंट्रोल के अंदर। नेक्स्ट है डिजीज कंट्रोल, ठीक ना। तो ये एक डिजीज एजेंट जो कि परमिटेड होती है, कोविड का जो एजेंट होता है जो कि मतलब कॉज कॉज करता है डिजीज, जैसे टीबी ले लो आप या फिर कोई सा भी फैलने वाला बीमारी, ठीक ना। तो उसका जो एजेंट है, जैसे आप मलेरिया एक बेस्ट एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हो, तो उसका जो एजेंट है उसे रोकना होता है, जैसे बेड नेट लगा के सो, किसी को मलेरिया हो गया तो, और जो घरों में टाइम टाइम पे क्या करना होता है, स्प्रे करना होता है, एंटी जो मलेरियल स्प्रे आती है उसके थ्रू। तो ये सारी चीज़ें आती है इसके अंदर। Persist community at a level where it stop, मतलब उसे रोकने के लिए to be public health problem according to tolerance of local circle. तो ये सारी चीज़ें आती है इसके अंदर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल डिजीज़ के अंदर। नेक्स्ट है टाइप ऑफ प्रिवेंशन। भाई प्रिवेंशन तो हमने जान लिया कि प्रिवेंशन क्या है, इंटरवेंशन क्या है, अब इसके टाइप को जानना है। तो इसके टोटल तीन टाइप होते हैं, जैसे प्राइमरी प्रिवेंशन, सेकेंडरी प्रिवेंशन और उसके बाद आती है टर्सरी प्रिवेंशन। प्राइमरी प्रिवेंशन की बात करें तो प्राइमरी प्रिवेंशन होती है means to avoid incidence of disease और इंजरी, मतलब हमें अवॉइड कर देना है कि इस वजह से डिजीज हो रही है, ठीक ना। जैसे कोई पेशेंट को हैजा हो रहा है या फिर डायरिया हो रहा है, तो उस कंडीशन में क्या करना है, हमें कंटामिनेटेड फूड, कंटामिनेटेड वाटर या फिर जो डायरिया के पेशेंट है उसको एक प्रॉपर कंडीशन में रखना, उसे थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन रखना, उसे सैनिटेशन करना, ये सारी चीज़ें आती है प्राइमरी प्रिवेंशन के अंदर। सेकेंडरी प्रिवेंशन की बात करें तो secondary prevention means to identify and properly treat disease. हमें डिजीज़ की कॉज को पहचानना होता है सेकेंडरी प्रिवेंशन के अंदर, ठीक। प्राइमरी में तो हम उसे रोक देना है, पेशेंट भी बीमार है तो ठीक है, उसको आप रोकथाम कर लो इंसिडेंस ऑफ डिजीज जो, ताकि वो स्प्रेड ना हो। सेकेंडरी प्रिवेंशन में आती है कि भाई इसे डिजीज हुआ किस वजह से, उसे पहचानना और उसे इलाज करना, ठीक ना। और टर्सरी प्रिवेंशन के अंदर आ जाता है means cure disorder when it has advance after the earlier stage. वो डिजीज का ट्रीटमेंट करने के बाद हमें अदर इंडिविजुअल को, अदर पर्सन को, पर्सन को क्या करना होता है, उसके प्रति एजुकेशन प्रोवाइड करना कर लो या फिर इम्यूनिटी बूस्ट करना, तो वो सारी चीज़ें आ जाती है टर्सरी प्रिवेंशन में। यानी डिजीज़ के आने से पहले ही उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करना, यानी तैयार रहना कि we will fight to the disease. ये सारी आती है टर्सरी प्रिवेंशन के अंदर। Some important points for control and prevention of disease. Disease को कंट्रोल और प्रिवेंट करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे देख ले अवॉइड ओवर क्राउडिंग। कोविड की एग्जांपल ले तो ओवर क्राउडिंग अफेक्ट करने, या फिर आप इसे इसमें भी ले सकते हो, हैजा में भी, डायरिया में भी और ट्यूबरकुलोसिस में भी एक्सेस भीड़ इकट्ठा करना रोका जाता है। लेकिन हमारे नेताजी लोग क्या करते हैं, रैलियाँ निकालते हैं, भीड़ इकट्ठा कराते हैं, तालियाँ बजाते हैं। उसके बाद है इम्यूनाइजेशन ऑफ इन्फेंट्स। हमारे जो बच्चे हैं, जो इन्फेंट्स हैं, उसे इम्यूनाइज करना ताकि उस पर अफेक्ट इसका ना पड़े, क्योंकि किसी भी देश का जो पिलर होता है वो इन्फेंट से ही आगे बढ़ता है, तो इसलिए हम उसको इम्यूनाइज कर देंगे ताकि वो कभी फ्यूचर में हेल्दी ना हो और एक हेल्दी पिलर क्या करती है, बिल्डअप करती है। Handle and prepare food carefully, हमें किसी भी फूड को केयरफुली हैंडल करना चाहिए। Wash hand before touching food, ये सारी चीज़ आप जानते हैं। स्टे होम when सिक, जब आप बीमार हो तो अंदर बाहर ना घूमें, मूवी देखने ना जाए, रूम पे बैठे रहें और सेपरेट रहें। ऐसा ना कि रूम पे बैठे रहें तो फैमिली के साथ घुले मिले रहें। गेट वैक्सीनेटेड, समय समय पे वैक्सीन लें, अवॉइड अल्कोहल एंड टबैको, ये सारी चीज़ें हमें रोकना होता है। कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। social कॉज ऑफ डिजीज, इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है कि social कॉज ऑफ डिजीज, यानी सोसाइटी में डिजीज होने के क्या-क्या कॉज हैं। तो कुछ पीछे, पीछे भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, जैसे अनएम्प्लॉयमेंट। क्या होता है कि कोई पर्सन अगर किसी के पास समाज में पैसा कम होता है, वो अनएम्प्लॉयमेंट होता है, पुअर होता है, तो सबसे पहले लोग उसे देखने का जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है सोसाइटी का, एक किसी रिच पर्सन का, वो चेंज हो जाता है। तो इसके वजह से क्या होता है, पर्सन मेंटली अफेक्टेड होता है, वो मतलब उसे लगने लगता है कि हाँ लोग हमें नीचे नज़र से देख रहे हैं। तो सबसे पहले तो इंसान क्या होगा, मेंटली अफेक्टेड होगा। उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट है तो उसके पास पैसे नहीं है ताकि वो प्रॉपर डाइट ले या फिर प्रॉपर मेंटेनेंस करे हेल्दी, हेल्दी तरीके से, तो वो फिजिकली अफेक्टेड हो जाएगा। तो यही हो गया एम्प्लॉयमेंट के बहुत सारे ऐसे रीजन्स हो सकते हैं अनएम्प्लॉयमेंट के। social एंड कल्चरल चेंज, हमारे समाज में जो चेंजिंग आती है या फिर जो भी कल्चरल चेंजिंग हो रही है उसके वजह से भी क्या होती है, समाज में डिजीज का क्या होती है, या तो रेट बढ़ जाता है या फिर उसका आना स्टार्ट हो जाता है। स्ट्रेस कंडीशन, स्ट्रेस, कोई पर्सन स्ट्रेस में रहेगा तो उसको क्या होगा, धीरे धीरे उसके हार्मोनल इफेक्ट बिगड़ेगी, उसके बिगड़ने के बाद वो इंडिविजुअल खुद परेशान रहेगा, अनहेल्दी होगा, उसके वजह से उसका फैमिली, फिर फैमिली से सोसाइटी, इस तरह से इसका इफेक्ट बढ़ता चला जाता है। Various life event, day to day क्या होती है, मॉडर्न लाइफ इवेंट्स के अकॉर्डिंग बहुत सारे होते हैं। जैसे कोई अपना मस्ती करने के लिए सोसाइटी में डीजे बजा रहा है तो उस सोसाइटी में होती क्या है, कोई हाइपर टेंशन का पेशेंट है तो उसकी तबीयत बिगड़ेगी, कोई हार्ट रिलेटेड पेशेंट है तो उसकी तबीयत बिगड़ेगी, या फिर कोई ऐसा पेशेंट है जिसके अंदर मेंटली मतलब अनहेल्दी है तो उसे भी ये चीज़ अफेक्ट करेगी और वो बीमार तो पहले से ही होगा और बीमार होता चला जाएगा। तो ये रही वेरियस लाइफ इवेंट्स के reason. Modern life style, modern life style तो आप सभी जानते हैं जो हम डे टू डे अपना रहे हैं, हाई फाई दिखावा, इसकी वजह से क्या होता है कि कहीं ना कहीं वो आपके मेंटल पे भी इफेक्ट डालती है, मेंटली भी आपको अफेक्टेड करती है, फिजिकली तो करती ही करती है। जैसे मॉडर्न लाइफ स्टाइल, ठीक ना, एक्सेस पॉल्यूशन वगैरह इसके अंदर आ जाती है, उसके बाद आती है people, place and society. People क्या होगा, बीमार होगा, किस वो उस स्पेसिफिक प्लेस को अफेक्ट करेगा, उस प्लेस की वजह से सोसाइटी धीरे धीरे अफेक्टेड होती चली जाएगी। social प्रॉब्लम टू सिक, समाज में सिक के कुछ प्रॉब्लम है तो उससे पहले हम जान लेते हैं कि सिक होती क्या है। May be define as person who is physically और मेंटली इल। कोई पर्सन फिजिकली और मेंटली इल होता है तो उसे हम सिक कहते हैं। और डिजीज में क्या होता है, फिजिकली, मेंटली, इकोनॉमिकली, ये सारे रीजन्स आते हैं। The difficulty that sick and long term ill people facing and divided category which included. कुछ ऐसे रीजन्स हैं, डिफ़िकल्टी आती है सिक पर्सन को सोसाइटी में, जैसे एजुकेशन में प्रॉब्लम, वो ज़्यादा पढ़ नहीं पाएगा। social रिलेशनशिप, समाज में जो उसका रिश्ता है वो भी अफेक्टेड होती है सिक के वजह से, बीमारी के वजह से। एम्प्लॉयमेंट इशू, अगर कोई पर्सन बीमार है तो वो क्या करेगा भाई, काम पे तो जाएगा नहीं। अगर उस स्पेसिफिक पर्सन की वजह से क्या हुआ, कभी-कभी वो काम रुका रह जाता है तो एम्प्लॉयमेंट इशू हो जाती है। लॉस ऑफ इंडिपेंडेंस, इन इंडिपेंडेंस का लॉस होना, ठीक, ये सारी चीज़ें आती है। कम्युनिकेशन इशू के कारण भी क्या होती है, social प्रॉब्लम्स, ये सिक की वजह से समाज में ऐसा प्रॉब्लम्स आती ही आती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो आप हमारे चैनल पे बने रहे और फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसा लगे और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thank you, thanks for watching my video.